कि सोचकर दिल घबराता है। आज उस गरीबी से हम आपको बाहर निकालने का हर प्रयास कर रहे हैं। इतना गरीब लोग कि अपना पेट भी नहीं पाल सकता, अपना परिवार भी पाल नहीं सकता। कई लोग ऐसे हैं जो अपना बाल बच्चा पत्नी को भी छोड़ देता है। उन महिलाओं को भी आज पेंशन दे रहे, विकलांग सभी को पेंशन दे रहे। और उसके बाद गरीबों के का जो कहर है, सबसे अधिक हमारे आने वाली पीढ़ी को सजाने संवारने वाली बच्चियों पर गिरता है। हमारे गांव देहात में गरीबी इतना है कि घर में बाल बच्चा अधिक है, लड़कियां अधिक है, तो आठवां नौवां पढ़ती नहीं है बेचारा, उसके लिए दूल्हा ढूंढने लगता है और शादी ब्याह करके ससुराल भेज दो, बोझा घट जाएगा। हम सभी माँ बापों को विनती करते हैं, अब बेटियां बोझ आपकी नहीं बनेगी, आप बेटियों का पूरा जिम्मा सरकार उठाएगी, ये हमने संकल्प लिया है। आज हम लोगों ने Savitribai Fule Yojna शुरू किया है, जिसमें आज पूरे राज्य में लगभग 8 लाख बच्चियों को इससे हमने जोड़ा है। और अभी अचानक मुझे इसी दौरान में, इस कैंप के दौरान में पता चला कि कानून बन गया है 2 बेटी के लिए। हमको भी ठीक से याद नहीं था, किसी बच्ची ने मुझे बताया अपनी सहेलियों के साथ, वो भी कहीं हमारे किसी कार्यक्रम में हम बच्चों से मिले, हमने पूछा बेटा बताओ तुम लोग को Savitribai Fule का योजना मिला कि नहीं मिला। 15-20 बच्चियां थी, सभी बच्चियों ने हाथ खड़ा किया, नहीं हमको मिला है सर। एक बेटी नहीं हाथ खड़ा कर पाई। बहन ने पूछा क्या हुआ बेटा तुमको? वो चुप, और चुप होने के बाद तो लगा कि क्या हो गया, इसको क्यों नहीं मिला। तो उसने बताया कि हम तीसरा बेटी है घर में, इसलिए हमको नहीं मिला। हम बोले ये कैसा कानून बन गया भाई। तो हमने उसी समय निर्णय लिया, अब इस राज में जितना भी घर में बेटी होगी, 2 3 4 5, सभी को Savitribai Fule का योजना देंगे। और इस पर हमने और इस पर हमने कल के कैबिनेट में मोहर भी मार दिया है।
और अब आने वाला समय में आप लोग पढ़ाई छोड़िए मत, और बेटी अब हमेशा अब इंजीनियर भी बनेगी, डॉक्टर भी बनेगी, वकील भी बनेगी, पत्रकार भी बनेगी। अभी सभी दसवीं, बारहवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं क्लास के बच्चे को गुरुजी क्रेडिट कार्ड हम देंगे, जो यहां पर आ, आप लोगों के लिए स्टॉल भी बना हुआ है। आप लोग उस क्रेडिट कार्ड को बनवाइए। आने वाला समय में आपको पता है, इंजीनियर बनने के लिए, डॉक्टर बनने के लिए लाखों रुपया खर्च होता है। और आज हमारे आदिवासी भाइयों के पास कितना लाख रुपया है जी बैंक में बोरा भर के, और बैंक वाला के पास मांगने भी जाओगे तो एक रुपया भी नहीं देगा। तो हमने ये निर्णय लिया है कि हम अब बैंकों के सहारे नहीं इन बच्चों को छोड़ेंगे, सरकार इसकी जिम्मेवारी उठाएगी और गुरुजी क्रेडिट कार्ड से पांच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, दो लाख, एक लाख रुपया भी खर्चा होगा तो सरकार आपको आर्थिक सहायता देने का काम करेगी। और उसमें कुछ आपको जमीन गिरवी रखने का जरूरत नहीं है, गाय बकरी बेचने का जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ ग्यारहवीं बारहवीं पास होना जरूरी है और आगे पढ़ने की इच्छा शक्ति हो। जिस कॉलेज में आप जाएंगे, जब तक आपका डिग्री आपको नहीं मिलता, सरकार को पैसा भी आपको वापस नहीं करना है। डिग्री मिलेगा, नौकरी मिलेगा, तब आप सरकार को धीरे धीरे पैसा वापस दो। सभी छात्र छात्राओं, तो अब कहां से बोझ बनेगी हमारे यहां? अब यहां तो छोड़ो, इस देश के प्रतिष्ठित कॉलेज के अलावा आप हमारे बच्चे, आप हमारे बच्चे विदेश भी अगर जाकर के पढ़ना चाहते हैं तो आज इस राज्य का आदिवासी, दलित, पिछड़ा अल्पसंख्यक का बच्चा के लिए हमने कानून बनाया है। अब हमारे बच्चे विदेशों में भी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और उसका पूरा खर्चा सरकार उठाती है और कोई गारंटर नहीं लगता।